नमस्कार साथियों, तो आज है सिक्सटीन अक्टूबर 2024। बात करेंगे इस Video पे कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी की शेयर्स के बारे में जिसमें कल बम्पर तेजी होने का चांस है फॉर सम रीजन। तो आपको सिर्फ इतना करना है, कल जैसे ही बाजार ओपन होगा ना, शार्प नौ बज के पंद्रह मिनट पे ये सारे इंपॉर्टेंट कंपनी की शेयर को अपने रडार पे ऐड करके रख देना। पॉसिबल है तो अभी से ऐड करके रख दीजिएगा, ठीक है। आइए अब एक एक करके देख लेते हैं कंपनी एंड शेयर्स का नाम और उसके पीछे क्या वजह है। इनमें से देखिए पहले जो तीन कंपनी की शेयर है ना, उसका तो आज रिजल्ट आउट हुआ, रिजल्ट काफ़ी बढ़िया हुआ। जैसे कि आपका क्रिसिल हो गया, क्रेडिटिंग एजेंसी कंपनी, आज वैसे अगर देखा जाए two point eight six percent positive में क्लोजिंग दिया। और अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा, मतलब मार्केट की सेंटिमेंट, तो शेयर में कल भी एक अच्छा रैली आपको दिखाई दे सकता है। इवन शेयर अपना ऑल टाइम हाई को भी ब्रेक करके न्यू हाई टच कर सकता है। आइए देख लेते हैं कंपनी की परफॉर्मेंस कैसा हुआ है क्वार्टर टू में। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारे क्वार्टरली रिजल्ट मैं ओपन किया। बेसिकली हम ईयर ऑन ईयर साथ में क्वार्टर ऑन क्वार्टर को यहाँ पे कंपेयर करेंगे। लास्ट ईयर की बात करें सितंबर 2023 में क्रिसिल की टोटल इनकम का नंबर था 736 करोड़ रुपए। इस बार सीधा ग्रो करके बढ़ के 812 करोड़ रुपए पहुंच चुका है सितंबर 2024 यानी करंट क्वार्टर में। Even quarter on quarter base पे भी एक बहुत शार्प ग्रोथ रखा, सात सौ सतानवे करोड़ से बढ़ के 812 करोड़ रुपए पहुंच चुका है। मतलब ओवरऑल बात करें इनकम की सेगमेंट पे कंपनी बोथ सेगमेंट पे year on year quarter on quarter एक ठीक ठाक ग्रोथ रखा। मोस्ट इंपॉर्टेंटली जो मुझे काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस किया वह कंपनी की मार्जिन काफ़ी ब्रॉड हो चुका है। लास्ट ईयर कितना था 26%, लास्ट क्वार्टर कितना था 26%, इस क्वार्टर में कितना हुआ 28%। तो मतलब ना केवल कंपनी की इनकम इंक्रीज हुआ, कंपनी की जो मार्जिन है वो भी काफ़ी ब्रॉड होने के कारण कंपनी की जो अल्टीमेटली नेट प्रॉफिट है वो दोस्तों काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो गया। ये देखिए कंपनी की नेट प्रॉफिट लास्ट ईयर में कितना था, मतलब सितंबर 2023 में एक सौ बावन करोड़ रुपए, इस क्वार्टर में कितना हुआ एक सौ बहत्तर करोड़ रुपए, मतलब परसेंटेज वाइज काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हुआ। Even quarter on quarter base भी ठीक ठाक ग्रोथ हमें देखने को मिला, डेढ़ सौ करोड़ रुपए से बढ़ के एक सौ बहत्तर करोड़ रुपए पहुंच चुका है, ठीक है। तो मोस्ट प्रॉब्ली देखिए अगर कल सब कुछ सही रहा तो क्रिसिल लिमिटेड की शेयर को नजर रखिए, शेयर में तेजी हो सकता है। उसके बाद बात करेंगे एक और बेहतरीन कंपनी, अपने सेक्टर की मार्केट लीडर, निफ्टी फिफ्टी का पार्ट बजाज ऑटो लिमिटेड। इसका भी आज रिजल्ट आउट हुआ और शेयर आप देख सकते हो ऑलमोस्ट फ्लैट क्लोजिंग दिया, बिकॉज बाजार क्लोज हो जाने के जस्ट कुछ टाइम बाद ही कंपनी के रिजल्ट आउट हुआ। और इसका इंपैक्ट आपको कल ना केवल शेयर में बल्कि एंटायर इंडेक्स में भी देखने को मिलेगा। और वैसे अगर देखा जाए आज ऑटो इंडेक्स थोड़ा बहुत वीक ही चल रहा था। आइए देख लेते हैं कंपनी की परफॉर्मेंस कैसा हुआ। ये देखिए, देखिए इस बार जो फोर व्हीलर्स की सेल्स है ना वो थोड़ा ड्रॉप जरूर हुआ था, बट ये तो आपके दिमाग पे है कि इस बार जो टू व्हीलर्स की सेल्स है वो काफ़ी इंक्रीज हुआ था। और जिसके चलते आप देख सकते हो बजाज ऑटो की लास्ट ईयर में कितना इनकम हुआ था टोटल सितंबर 2023 में दस हज़ार सात सौ सतहत्तर करोड़ रुपए, इस बार सीधा बढ़ के तेरह हज़ार एक सौ सत्ताईस करोड़ रुपए पहुंच चुका है। लास्ट क्वार्टर में कितना था ग्यारह हज़ार नौ सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए, सीधा बढ़ के तेरह हज़ार एक सौ सत्ताईस करोड़ रुपए, ठीक है। तो मतलब देखा जाए एक तो ईयर ऑन ईयर बेस पे भी ग्रोथ रखा, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे भी ग्रोथ रखा।
अच्छा, मार्जिन की बात करें, ये देखिए मार्जिन लास्ट ईयर पे 20% था, लगातार देखिए बीच में भी 20% था, इस क्वार्टर में 20%, तो मतलब मार्जिन बिल्कुल ही फॉल नहीं किया या इंक्रीज भी नहीं हुआ, एकदम फ्लैट है, ठीक है। और जिसके चलते एक्चुअली कंपनी की जो नेट प्रॉफिट है ना वो काफ़ी हद तक बढ़ चुका है। ये देखिए लास्ट ईयर पे कितना था, एक हज़ार आठ सौ छत्तीस करोड़ रुपए, एक हज़ार आठ सौ छत्तीस करोड़ से इस बार बढ़ के दो हज़ार पाँच करोड़ रुपए पहुंच चुका है। यानी अप्रॉक्सीमेटली अगर आप कैलकुलेट करके देखेंगे तकरीबन वही 9% के आसपास हमें ईयर ऑन ईयर बेस पे ग्रोथ देखने को मिला नेट प्रॉफिट के अंदर, क्लियर। और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे बात करें, यहाँ पे एक म्यूटेड ग्रोथ रखा, कोई ह्यूज ग्रोथ नहीं, एक म्यूटेड ग्रोथ रखा, एक हज़ार नौ सौ अट्ठासी करोड़ रुपए से बढ़ के दो हज़ार पाँच करोड़ रुपए पहुंच चुका है। यानी जो मार्केट की एक एक्सपेक्टेशन था कि हो सकता है इस बार बाकी जितने भी कार मेकर कंपनीज की तरह इसका भी रिजल्ट थोड़ा वीक हो सकता है, बट ऐसा हुआ नहीं। ओवरऑल बात करें इनकम की सेगमेंट पे, मार्जिन सेम है, प्रॉफिट ग्रो किया, इनकम ग्रो किया, और जिसके चलते कंपनी का जो अर्निंग पर शेयर ईपीएस वो भी देखिए लास्ट ईयर में कितना था 64 पॉइंट समथिंग, लास्ट क्वार्टर में कितना था 71 पॉइंट समथिंग, इस बार देखिए 71.80, मतलब क्वार्टरली म्यूटेड ग्रोथ रखा प्रॉफिट की तरह, और ईयरली आप देख सकते हैं शार्प ग्रोथ कंपनी रखा। तो मोस्ट प्रॉब्ली कल देखिए अब यहाँ पे कुछ ट्विस्ट एंड टर्न्स भी है। कैसे देखिए बजाज ऑटो की बात करें, बड़े कंपनी है, तो आज कंपनी के रिजल्ट आउट हुआ, कल सुबह सुबह ब्रोकरेज द्वारा इसके ऊपर कवरेज आएगा, रेटिंग आएगा, टारगेट आएगा, खास करके ग्लोबल ब्रोकरेज जिस टाइप का रेटिंग देगा, टारगेट देगा, उसके ऊपर भी मार्केट रिएक्ट करेगा। जैसे कि हाल ही में हमने देखा था Reliance industry limited result out हुआ था, याद करके देखिए, है ना। रिलायंस इंडस्ट्री के रिजल्ट मार्केट एस्टिमेट को जरूर बीट कर लिया था, बट ब्रोकरेज ने टारगेट प्राइस को कट करने के कारण क्या हुआ, अल्टीमेटली शेयर में गिरावट हुआ। तो वही बात है कि हो सकता है बजाज ऑटो मार्केट की एस्टिमेट को बीट कर लिया, हो सकता है कि जो एक्सपेक्टेशन था उससे थोड़ा बेटर परफॉर्मेंस किया, बट कल ब्रोकरेज द्वारा अगर अल्टीमेटली नेगेटिव रेटिंग या नेगेटिव टारगेट मिल गया या टारगेट प्राइस कट किया तो उस केस में देखिए किसी के हाथ में नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो 9% के आसपास जो ग्रोथ रखा, वही बात यहाँ पे मेंशन किया, 9% के आसपास ग्रोथ हुआ है, ठीक है। तो ये हो गया आपका बजाज ऑटो का रिजल्ट। एक और रिजल्ट है, उसके बाद हम बाकी कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ उस पर हम चलेंगे। अच्छा, हिमाद्री स्पेशलिटी केमिकल लिमिटेड, अक्सर मैं देखता हूँ कि रिटेल इन्वेस्टर्स की खाते में इसका शेयर काफ़ी होता है, बहुत अच्छी कंपनी। मतलब अगर हम बात करें स्पेशलिटी केमिकल सेक्टर का ना, मतलब एक ऐसे ही गिने चुने कंपनी है जो कि बहुत ही कंसिस्टेंट वे में ग्रो किया, और इसके पीछे मेन रीज़न इसके बैलेंस शीट है। अगर आप देखेंगे DEEPAK nitrite की बात करें, वो भी स्पेशलिटी केमिकल की, आरती की बात करें या फाइन ऑर्गेनिक की बात करें या अतुल की बात करें, स्पेशलिटी केमिकल सेक्टर की कंपनी है। उसमें क्या हुआ था, बीच में उसका बैलेंस शीट काफ़ी ड्रॉप हुआ था। हिमाद्री स्पेशलिटी की केस में क्या हुआ था मालूम है, ये देखिए जो 5 साल पे या लास्ट 3 साल पे या 1 साल पे इतना कंसिस्टेंट ग्रोथ आपको देखने को मिला, इसके पीछे रीजन कंपनी की बैलेंस शीट है। जिस वजह से आपको मैं बार बार क्यों कहता हूँ कि कंपनी की बैलेंस शीट पहले चेक कीजिए, कंपनी की बाकी जो फंडामेंटल पैरामीटर जानने से पहले या टेक्निकल पैरामीटर जानने से पहले पहले बैलेंस शीट चेक कीजिए, वो अल्टीमेटली आपको ऊपर लेके जाएगा। एनीवे आइए देख लेते हैं इस बार कंपनी की परफॉर्मेंस कैसा हुआ है, जिसको बेस करके कल रिएक्शन आपको देखने को मिलेगा बाजार ओपन होने के बाद। सितंबर 2023 लास्ट ईयर के बात करें, 1005 करोड़ के आसपास कंपनी इनकम जनरेट किया था, इस बार सीधा बढ़ के एक हज़ार एक सौ सैंतीस करोड़ पे पहुंच चुका है। चलो बहुत बढ़िया।
क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे थोड़ा सा फॉल किया, 1200 करोड़ से थोड़ा सा, देखिए म्यूटेड ड्रॉप इसको आप कंसिडर कर सकते हो, बहुत ज़्यादा नहीं, 1200 करोड़ से गिर के ग्यारह सौ सैंतीस करोड़ पे पहुंच चुका है, ठीक है। तो मतलब क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे इनकम थोड़ा फॉल किया, बट कंपनी दोस्तों इतना बेहतरीन काम किया कि कंपनी की ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन, ये देखिए लास्ट ईयर में कितना था 16%, लास्ट क्वार्टर में कितना था 16%, अठारह percent best ever, best ever margin पे दोस्तों इस बार कंपनी काम किया। लास्ट एक साल की अगर हम बात करें, आप देख सकते हो इसके भीतर 17% कभी 15% बीच में थोड़ा फॉल किया था, बट इस बार अट्टीन, एटीन परसेंट में पहुंच चुका है। यानी ओवरऑल बात करें कंपनी के मार्जिन क्योंकि देखिए ब्रॉड हो गया, और जिसके चलते कंपनी देखिए भले ही क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे इनकम में ड्रॉप हुआ, म्यूटेड ड्रॉप, कोई बहुत ज़्यादा ह्यूज तो ड्रॉप नहीं, म्यूटेड ड्रॉप हुआ, और जिसके चलते आप देख सकते हो ईयर ऑन ईयर बेस पे 101 करोड़ रुपए से नेट प्रॉफिट बढ़ के 136 करोड़ पे पहुंच चुका है, 123 करोड़ से बढ़ के 136 करोड़ पे पहुंच चुका है। और अगर आप देखेंगे ना इसके पहले कंपनी कभी भी इतना ज़्यादा प्रॉफिट जनरेट नहीं किया। अगर आप रिकॉर्ड चेक करेंगे यहाँ पे जितना भी रिकॉर्ड है, कभी 24 करोड़, 39 करोड़, 36 करोड़, 65 करोड़, 100 के नीचे था। 100 के ऊपर की बात करें आप देख सकते हो लास्ट क्वार्टर में 123 करोड़ बेस्ट एवर, उसके पहले 115, उसके बाद पहले 109, उसके पहले 101 जो कि लास्ट ईयर, इस बार बेस्ट एवर परफॉर्मेंस कंपनी दिया 136 करोड़। तो मोस्ट प्रॉब्ली कल देखिए हिमाद्री स्पेशलिटी केमिकल की शेयर में भी एक अच्छा बूस्ट आपको दिखाई दे सकता है। वैसे अगर देखा जाए अच्छी कंपनी भी है। अब देखिए यहाँ पे एंट्री लेना नहीं लेना वो डिपेंड करता है आपके ऊपर, इन्वेस्टर्स टू इन्वेस्टर के ऊपर, ठीक है। ओके नेक्स्ट दोस्तों बात करेंगे एक और बेहतरीन कंपनी, पर उसके पहले अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हर रोज़ पाने के लिए। और एक और बात मैं बोलना भूल गया कि देखिए आज रात की साढ़े दस की वीडियो आएगा, देखना मत भूलेगा, जिसमें हम नेक्स्ट डे मार्केट प्रेडिक्शन, पूरे दिन की लेटेस्ट अपडेट, ग्लोबल मार्केट का अपडेट, एफ एस डी एस का डेटा, सारे इकोनॉमिकल इंपॉर्टेंट डेटा कवरेज देते हैं। लगभग कोई 10:40 के आसपास आपको वीडियो मिल जाएगा इसी चैनल के ऊपर। इवन उसके पहले भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर वीडियो आएगा। Anyway Amber enterprise, Amber enterprise जो कि बीच में मैं बहुत बार इसको कवर भी किया था, ये मैं सेक्टर की जब नाम लेता था, आपकी के एन एस हो गया, डिक्सन हो गया, अच्छी कंपनी है। तो ये शेयर क्यों आपको फॉलोअप करना है, एक तो देखिए आज भी शेयर काफ़ी चल गया ना, और ये शेयर आगे भी चलेगा। आज जो चला उसके पीछे रीज़न देखिए ये था, ये न्यूज़, क्या news, Amber rallies eight percent in three days on JV joint venture with Korean Circuit for manufacturing PCBs, ठीक है। और ये दोस्तों लॉन्ग टर्म में बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, लॉन्ग टर्म में एम्बर एंटरप्राइज को काफ़ी ज़्यादा एज प्रोवाइड करेगा, काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट देगा। और जिस वजह से मैं कहूँगा कल इसकी शेयर को पूरी नज़र रखिए। उसके बाद लार्सन एंड टुब्रो दोस्तों आज एक बहुत बड़ा ऑर्डर मिला। देखिए ऑर्डर का कितना वैल्यूएशन है वो एग्जैक्ट कंपनी मेंशन नहीं किया अपने नोटिस में, बट यहाँ पे आप देख सकते हो Larsen Toubro infrastructure division bags significant order for Agra metro network, एक बहुत बड़ा ऑर्डर मिला। सूत्रों के हिसाब से इस ऑर्डर का कुल वैल्यूएशन कितना हो सकता है मैं आपको एक बार दिखाता हूँ। ये देखिए एक हज़ार से लेके ढाई हज़ार करोड़ के आसपास, ठीक है, एक हज़ार से लेके ढाई हज़ार करोड़ के बीच में। तो इसके ऊपर नज़र रखिए, ये तो निफ्टी फिफ्टी का शेयर है। लास्ट एंड आखिरी शेयर दोस्तों, जाने से पहले मैं आपको एक न्यूज़ दिखाना चाहता हूँ। ये देखिए, ये एकदम एकदम लेटेस्ट अपडेट, ईएमएस सेक्टर, जो आपको मैं बार बार ऑलमोस्ट हर एक वीडियो में थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ, खास करके पोर्टफोलियो रिव्यू की वीडियो में तो हर रोज़ देता हूँ। देखिए E M S sector, E M S sector next कुछ सालों में बहुत ग्रोथ, ये देखिए sector two quarter two preview, बहुत जल्दी रिजल्ट आउट होगा। और खास करके के एन एस और डिक्सन को यहाँ पे मेंशन किया लाइकली टू स्ट्रॉन्ग रिजल्ट, इस बार परफॉर्मेंस भी काफ़ी दमदार हो सकता है। तो ये जो दो कंपनी है कल के साथ साथ मैं कहूँगा नेक्स्ट कुछ दिनों के लिए रडार पे ऐड करके रख दीजिए, एक नंबर कंपनी तो है और शेयर में कभी भी ब्रेकआउट हो सकता है, भले ही आज डिक्सन थोड़ा नेगेटिव में क्लोजिंग दिया और के एन एस फ्लैट क्लोजिंग दिया, ठीक है। तो ये कुछ कंपनी के शेयर मैं आपको कहूँगा कल नज़र रखिए। और बाकी देखिए कोई डाउट्स है या इसके बाद कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ आएगा मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। और आज और भी बहुत सारे कंपनी के रिजल्ट आउट होगा आगे, जो कि आगे हम चर्चा करेंगे उस बारे में। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।